इंडिया और आयरलैंड के बीच में दोस्तों सेकेंड T20 international match खेले जाने वाला है the village Malahide Dublin पे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ के पिच को देख लो। ओके, मैंने आप लोगों के लिए पिच का एक स्क्रीनशॉट रखा हुआ है ताकि आप लोगों को पिच के बिहेवियर को मैं अच्छी तरीके से समझा पाऊं। क्या हुआ था फर्स्ट T20 international match पे उसे डिस्कस करेंगे। सेकंड T20 international match पे आप लोग अपने लिए कैसे एक बेहतरीन टीम बना सकते हो उसे डिस्कस करेंगे। सारे प्लेयर्स के स्टैट्स को डिस्कस करेंगे, मेगा ग्रैंड लीग के लॉजिक को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट बात रहती है दोस्तों पिच। पिच कैसा बिहेव करने वाला है उस बात को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप लोग पिच का स्क्रीनशॉट देखोगे ना तो आप लोग इजीली समझ जाओगे। ये देख रहे हो ना, ये पिच था जिस पिच पे मैच हुआ था, एकदम ग्रीन टॉप पिच था दोस्तों। देखो क्या था यहां पर, एकदम ग्रीन टॉप पिच था। और अगर ग्रीन टॉप पिच है तो किसे एडवांटेज होने वाला है? ऑब्वियस सी बात है यहां पर पेसर को एडवांटेज रहने वाला है। बॉल अच्छी आती है बैट में, इनिशियली कुछ सीम मूवमेंट दिखते हैं, उसके बाद बॉल अच्छी आती है पिच से और अच्छे खासे रन बनने के एक्सपेक्टेशन रहते हैं। अगर आप लोग पिच देखोगे तो यहां पर लिखा भी गया है कि जो average field at a score of 170 से लेकर एक सौ पिचासी रन एक अच्छा स्कोर है इस वेन्यू पे। अगर इतने रन बनते हैं तो यहां पर एक अच्छा मैच आप लोग देख सकते हो। बाकी जैसे यहां पर बोला गया है नाइस स्प्रिंकलिंग ऑफ ग्रास, मैंने आप लोगों को बताया ना यहाँ पे ग्रीन टॉप पिच थी एकदम। अगर आप लोगों ने मैच देखा होगा तो आप लोगों ने देखा भी होगा, ठीक है। इसीलिए बॉल को क्या होगा, इनिशियली क्या होंगे, सीम मूवमेंट मिलेंगे और पेसर को यहां पर विकेट्स मिलेंगे। और आप लोगों ने देखा ही जसप्रीत बुमराह को यहां पर अच्छे विकेट्स मिले थे इनिशियली। क्लियर है? तो ये पिच है। बट एक बार पिच की हिस्ट्री भी देख लो दोस्तों। यहां पर जो मैचेस खेले गए हैं ना, मोस्टली मैचेस पे क्या हुआ है उस बात को भी समझो। ओके दोस्तों, यहां पर अगर आप लोग देखोगे आयरलैंड और इंडिया के बीच में 26/6/2022 को मैच हुआ था, ठीक है। ये मैच भी दोस्तों 12 ओवर का ही था because इस मैच में भी बारिश थी। हुआ क्या था, आयरलैंड ने 108 रन बनाए थे, 12 ओवर पे 108 रन अच्छे रहते हैं और इंडिया ने इस रन को चेस कर दिया था। यहां पर भी देखो 3 विकेट पेसर को मिला था, 1 विकेट स्पिन को मिला था। फिर इंडिया की टीम से भी जो 3 विकेट गिरे थे उसमें से 3 विकेट पेसर को मिले थे और स्पिनर को विकेट्स नहीं मिले थे। बाकी अगर आप लोग देखोगे 28/6/2022 को भी यहां पर यह फुल मैच था दोस्तों। इंडिया टीम ने यहां पर, अब देखो फुल मैच हुआ तो इंडिया टीम ने पहले बैटिंग करा, 225 रन बना दिए 7 विकेट के नुकसान पे। क्लियर? छोटा सा ग्राउंड है दोस्तों, यहां पर रन बनते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर? 7 के 7 विकेट पेसर को मिले। देख रहे हो पिच का बिहेवियर ही वैसा है कि यहां पर पेसर को ही विकेट्स मिलते हैं। बाकी आयरलैंड की टीम भी इस रन को चेस करते हुए 221 रन तक पहुंच गई थी दोस्तों पांच विकेट के नुकसान पे, जिसमें से कि तीन विकेट पेसर को मिले थे और एक विकेट स्पिन को मिला था। ये दोस्तों कल का मैच है। इस मैच को अभी हम लोग थॉरोली देखेंगे क्या हुआ था इस मैच पे, पूरा समझेंगे इस मैच को। क्लियर? यहां पर क्या हुआ, आयरलैंड की टीम ने पहले बैटिंग करा, 139 रन बनाए सात विकेट के नुकसान पे। क्यों? क्योंकि इनिशियली जो टॉप ऑर्डर था ना वो कोलैप्स्ड हो गया। अब टॉप ऑर्डर कोलैप्स्ड हुआ, इस चक्कर में ज्यादा रन नहीं बने। पांच विकेट पेसर को मिले, दो विकेट स्पिनर को मिले थे। बाकी इंडियन टीम जब इस रन को चेस करने आई तो 47 पे दो विकेट निकल गए थे, दोनों विकेट पेसर को मिले थे। और यहां पर आप लोगों के डीएलएस मेथड से, ठीक है, डीएलएस मेथड से टीम इंडिया को यहां पर विन डिक्लेयर किया गया। क्लियर? तो अब ये तो था दोस्तों first T twenty international match और पिच रिपोर्ट के बारे में। लेकिन आज के इस वीडियो का मेन फोकस रहने वाला है सेकंड टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच, इसमें क्या होने वाला है, कैसे हम लोग टीम बनाने वाले हैं अपने लिए एक परफेक्ट टीम। वीडियो को अगर आप लोग एंड तक देखोगे ना तो आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप लोग अपने लिए एक बेहतरीन टीम बना पाओगे। थोड़े से रिस्की प्लेयर्स भी बताऊंगा अगर आप लोग मेगा ग्रैंड लीग के लिए टीम बना रहे हो जिन्होंने इस वेन्यू पे अच्छा परफॉर्मेंस किया है पहले। इसीलिए वीडियो को एंड तक देखना ताकि एक भी डाउट जो भी आप लोगों के मन पे है वो ना रहे। बाकी दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप लोगों ने My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, काफी लोग डाउनलोड कर चुके हैं, जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, मतलब जो फैंटेसी खेलने आ रहे हैं और जिन्होंने अभी तक इस ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, मतलब आपके मोबाइल पे अगर ये ऐप नहीं है ना तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे आप लोगों को ऐप का लिंक मिल जाएगा दोस्तों। लिंक के थ्रू इस ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिए। बहुत ही कम कंपटीशन है और मैं आप लोगों को चैलेंज देके बोल सकता हूं इससे बड़ा प्राइस मनी आप लोगों को किसी ऐप पर नहीं मिलता है। चमचमाती SUV car plus cash award और कंपटीशन कुछ भी नहीं है, लिटरली कुछ भी कंपटीशन नहीं है दोस्तों। और मेरे लिंक के थ्रू आप लोग पहली बार डाउनलोड करते हो ना तो एक खास बात है दोस्तों, 20% रियल एक्स्ट्रा कैश मिलेगा दोस्तों आप लोगों को, 20%। बताओ कोई ऐप देता है? कोई नहीं देता, 2% 3% ही देंगे आप लोगों को। बट अगर आप लोग मेरे लिंक के थ्रू जाते हो और इस ऐप को डाउनलोड करते हो ना तो 20% रियल एक्स्ट्रा कैश है। प्लस दोस्तों आप लोगों को यहां पर 1500 रुपए का इंस्टेंट बोनस मिलेगा फर्स्ट टाइम अगर आप लोग मेरे लिंक के थ्रू ऐप को डाउनलोड करोगे। मिस मत करो। सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है जिन्होंने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे जाकर तुरंत ऐप को डाउनलोड कर लो। चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं first T twenty international match पे हुआ क्या, क्या थी परफेक्ट प्लेइंग 11।
किसने कैसा परफॉर्म किया, किस बॉलर को विकेट्स मिले थे, सब कुछ आप लोग जान जाओगे। यहां देखो हुआ क्या दोस्तों, आयरलैंड की टीम ने यहां पर पहले बैटिंग करा, टीम इंडिया ने टॉस विन किया और आयरलैंड को बोला कि आप बैटिंग कीजिए। आयरलैंड की टीम से पॉल स्टेयरलिंग और एंडी बेलबिर्नी बैटिंग करने आए, दोनों जल्दी आउट हो गए। पॉल स्टेयरलिंग ने 11 रन बनाए, एंडी बेलबिर्नी 4 रन पे आउट हो गए। उसके बाद दोस्तों लॉर्कन टकर आए थे जो कि डक पे आउट हो गए। फिर हैरी टेक्टर भी इस मैच में फ्लॉप रहे, 9 रन पे ऑल आउट हो गए। क्यूटिस कैंपर ने अच्छी बैटिंग करी यहां पर दोस्तों, उन्होंने 39 रन बनाए। उसके बाद जॉर्ज डॉकरेल 1 रन पे फ्लॉप हुए, मार्क आर्डिर ने 16 रन बनाए, बैरी मैकार्थी जो कि बॉलर है उन्होंने शानदार यहां पर इक्यावन रन की पारी खेली, जिसके वजह से ही टीम इतना स्कोर बना पाई 139 रन का। बाकी क्रैग यंग को एक रन बनाए, जोशुआ लिटिल और बेन व्हाइट ने यहां पर बैटिंग नहीं करा। इंडियन टीम से बॉलिंग को अगर आप लोग देखोगे तो जसप्रीत बुमराह ने अपने चार ओवर पे दो विकेट्स निकाले, अर्शदीप सिंह ने अपने चार ओवर पे एक विकेट निकाला, प्रसिद्ध कृष्णा ने अपने चार ओवर पे दो विकेट्स निकाले, रवि बिश्नोई ने चार ओवर पे दो विकेट निकाले और शिवम दुबे और वॉशिंगटन सुंदर विकेटलेस गए। ठीक है ना, शिवम दुबे ने भी यहां पर एक ओवर डाला था क्योंकि एज अ सिक्स्थ बॉलर मतलब जो ऑलराउंडर है वो शिवम दुबे ही खेल रहे थे। बाकी जब इस रन को चेस करने टीम इंडिया आई तो यशस्वी जायसवाल ने 24 रन बनाए, ऋतुराज गायकवाड़ 19 रन बनाकर नॉट आउट रहे, तिलक वर्मा डक्की आउट हुए थे, संजू सैमसन ने एक रन बनाए, उसके बाद बारिश हुई और टीम इंडिया विन कर गई। क्या थी दोस्तों इस मैच की परफेक्ट प्लेइंग 11? विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से संजू सैमसन आए थे, बाकी बैटिंग वाले सेक्शन से पॉल स्टीयरिंग, ऋतुराज गायकवाड़ और यशस्वी जायसवाल थे। ऑलराउंडर वाले सेक्शन से क्यूटिस कैंपर आए थे, बाकी सारे लोग बॉलिंग वाले सेक्शन पे जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई थे। और आयरलैंड के टीम से क्रेग यंग और बैरी मैकार्थी थे। बैरी मैकार्थी इस मैच के कैप्टन बने थे और वाइस कैप्टन बने थे इस मैच के दोस्तों आप लोगों के यहां पर वाइस कैप्टन बने थे आपके रवि बिश्नोई। क्लियर? तो ये परफेक्ट प्लेइंग 11 थी कल के मैच की। अब सेकंड T20 इंटरनेशनल मैच को डिस्कस करते हैं क्योंकि फोकस रहने वाला है सेकंड T20 इंटरनेशनल मैच पे क्या होने वाला है। उससे पहले एक बार दोस्तों देख लो दोनों टीमों की प्लेइंग 11 क्या रहने वाली है। प्लेइंग 11 की अगर मैं बात करूं तो आयरलैंड की टीम से पॉल स्टर्लिंग और एंडी बैलबर्नी आप लोगों को ओपनिंग करते हुए दिखते हैं। उसके बाद लॉर्कन टकर आते हैं, फिर हैरी टेक्टर आते हैं, उसके बाद ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे क्यूटिस कैंपर और जॉर्ज डॉकरेल दिखते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को बॉलिंग वाले सेक्शन पे Mark Adair, Barry McCarthy, Craig Young, Joshua Little और बेन व्हाइट दिखते हैं।
वहीं टीम इंडिया की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आप लोगों को यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करते हुए दिखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे तिलक वर्मा आते हैं, उसके बाद संजू सैमसन आते हैं, उसके बाद दोस्तों आप लोगों को रिंकू सिंह, शिवम दुबे, वॉशिंगटन सुंदर दिखेंगे। उसके बाद बॉलिंग वाले सेक्शन पे प्रसिद्ध कृष्णा, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और रवि बिश्नोई खेलते हुए दिखेंगे। क्लियर है? अब एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है। सभी लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों, टेलीग्राम ग्रुप को पक्का से ज्वाइन करके रख लीजिएगा, बिकॉज अगर टीम पर कुछ भी चेंजेस आते हैं, प्लेइंग 11 पे चेंजेस आते हैं या जो फाइनल टीम यहां पर डिस्कस कर रहे हैं उस पे कुछ चेंजेस आते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप पे आप सभी लोगों को अपडेट दे दिया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही लिंक है, लिंक के थ्रू ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सेक्शन वाइज एनालिसिस स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं विकेट कीपिंग वाले सेक्शन को। विकेट कीपिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आयरलैंड की टीम पे आप लोगों को लॉर्कन टकर दिखेंगे। लॉर्कन टकर का अगर आप लोग रीसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो लास्ट के मैच में तो डक्की आउट हुए थे, उससे पहले एक मैच में इन्होंने 94 रन की एक अच्छी पारी खेली है, वरना 12 run, 14 run, 0 run. Against India इनका परफॉर्मेंस देखोगे तो तीन मैच इन्होंने अगेंस्ट इंडिया खेला है जिसपे सात के एवरेज से खेले हैं और 18 इनका बेस्ट स्कोर है। बाकी वेन्यू पे दोस्तों सात मैच खेल चुके हैं जिसपे 18 इनका बेस्ट स्कोर है और सिर्फ आठ के एवरेज से खेले हैं। स्टैट्स कुछ ज्यादा अच्छा नहीं है लॉर्कन टकर का। वहीं टीम इंडिया से आप लोगों को दिखेंगे संजू सैमसन, कल के मैच में एक रन पे नॉट आउट रहे थे। बाकी इनका परफॉर्मेंस अगर देखोगे तो वेन्यू पे दोस्तों हेड टू हेड दो मैच खेल चुके हैं, एक मैच में इन्होंने 77 रन बनाए थे और एक मैच में इन्होंने एक रन बनाया है। एक रन तो ये तो नॉट आउट वाला ही है, इसीलिए इसे तो रहने दो। बाकी वेन्यू पे मतलब आप मान के चलो कि एक मैच खेला है और जिसपे इन्होंने 77 रन बनाया है। प्लस दोस्तों यहां पर एक एडवांटेज ये देख रहा हूं कि संजू सैमसन को ना यहां पर विकेट कीपिंग से पॉइंट मिल सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आयरलैंड की टीम के विकेट्स निकलेंगे। अगर आयरलैंड की टीम के विकेट्स निकलते हैं, सपोज करो दो कैच भी पकड़ लेता है अगर संजू सैमसन, प्लस आके कुछ रन भी बना देगा ना, तो इजीली आपको 30 से 40 पॉइंट दे सकता है काफी कंफर्टेबली। और अगेंस्ट द टीम परफॉर्मेंस अच्छा है, जो इनके करियर का बेस्ट रिकॉर्ड है संजू सैमसन का, इसी टीम के अगेंस्ट इसी वेन्यू पे इन्होंने बनाया है। क्लियर, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो विकेट कीपिंग वाले सेक्शन से संजू सैमसन एक इंपॉर्टेंट पिक लग रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिए। अब आ जाओ दोस्तों अपने बैटिंग वाले सेक्शन के एनालिसिस पे।
बैटिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो आयरलैंड के टीम पर दोस्तों आप लोगों को पॉल स्टेरलिंग और एंडी बैलबिर्नी ओपनिंग करते हुए दिखते हैं। अच्छा, पॉल स्टेरलिंग का रीसेंट परफॉर्मेंस देखोगे तो 55 run, 9 run, 35 run, 21 run, 11 run. India के अगेंस्ट पांच मैच खेल चुके हैं जिसपे कि 11 के एवरेज से खेले हैं, 40 इनका बेस्ट स्कोर है। बाकी वेन्यू पे दोस्तों आठ मैच पे 14 का ही इनका एवरेज है और 40 ही इनका बेस्ट स्कोर है। मतलब वेन्यू पे और टीम इंडिया के अगेंस्ट कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, खेलते ताबड़तोड़ है बट वही स्पिन के अगेंस्ट एकदम स्ट्रगल करते हैं। पहले बहुत अच्छा खेला करते थे बट अभी के टाइम पे ना उतना मुझे अच्छा लगते नहीं है, सीरियसली अगर मैं बताऊं तो। मैं तो अपने टीम पे होपफुली इन्हें ड्रॉप करके ही चलूंगा पॉल स्टेरलिंग। एंडी बैलबिर्नी की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों एंडी बैलबिर्नी को यहां पर देखो परफॉर्मेंस अच्छा किया है। कल के मैच पे एंडी बैलबिर्नी चार रन पे आउट हुआ, मतलब जल्दी आउट हो गया एक चौका मारने के बाद। बट अगर आप लोग इनका परफॉर्मेंस देखोगे तो वेन्यू पे दोस्तों 11 मैच पे 25 के एवरेज से खेले हैं, जो कि ठीक है। बाकी बेस्ट स्कोर 64 का है और 50 दो बार बना चुके हैं वेन्यू पे। टीम इंडिया के अगेंस्ट पांच मैच पे 16 के एवरेज से खेले, 60 इनका बेस्ट स्कोर है। क्लियर? तो अगर आप लोग देखोगे 15 ये 5 16 जा 80 रन होते हैं, 80 रन में से 60 रन तो एक ही मैच में बने, मतलब बाकी चार मैच में क्या रन बने, सिर्फ 20 रन बने, मतलब पांच के एवरेज से खेले हैं बाकी मैचेस पे। मतलब एक मैच में अच्छा परफॉर्म था 60 रन का, बाकी मैच में उतना कुछ खास परफॉर्मेंस एंडी बैलबिर्नी का भी नहीं रहा है। बाकी हैरी टेक्टर की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो हैरी टेक्टर को रीसेंट मैच देखोगे तो बैटिंग नहीं किया, फिर 18 रन बैटिंग नहीं, एक नौ। हेड टू हेड देखोगे दोस्तों तीन मैच खेले हैं छप्पन के एवरेज से, और इन तीन मैच पे एक बार हाफ सेंचुरी बना चुके हैं और एक मैच में चौसठ नॉट आउट की इन्होंने पारी खेली है। वेन्यू पे भी दोस्तों रिकॉर्ड अच्छा है, छह मैच खेल चुके हैं वेन्यू पे, जिसमें से कि दो बार हाफ सेंचुरी बना चुके हैं और 45 इनका वेन्यू पे बेस्ट स्कोर है, नहीं 45 के एवरेज से खेलते हैं और वेन्यू का बेस्ट स्कोर 64 नॉट आउट का है। मतलब हैरी टेक्टर का परफॉर्मेंस अच्छा है। मतलब अगर आप लोग पॉल स्टेरिंग, एंडी बैलबिर्नी और हैरी टेक्टर को देखोगे ना तो यहां से मेरे हिसाब से तो हैरी टेक्टर ही इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल कर आ रहा है, जिसने कि अगेंस्ट टीम इंडिया भी रन किया है और वेन्यू पे भी रन किया है। क्लियर? लास्ट के मैच में कुछ खास नहीं कर पाया था। टीम इंडिया से देखोगे तो यहां पर यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ आप लोगों को खेलते हुए दिखेंगे। यशस्वी जायसवाल को देखोगे तो वेस्ट इंडीज सीरीज पे एक रन बनाए, फिर चौरासी रन बनाए, फिर पांच रन बनाए, कल के मैच में चौबीस रन बनाकर आउट हुए। क्लियर? ओके, तो ज्यादा कुछ रिकॉर्ड है नहीं यशस्वी जायसवाल के पास, बट आईपीएल पे अच्छा परफॉर्म कर रहे थे और अभी के टाइम पे भी रीसेंट परफॉर्मेंस भी अच्छा ही है इनका। क्लियर? बात करूं ऋतुराज गायकवाड़ की <coughs> तो कल के मैच में 19 रन बनाकर नॉट आउट रहे थे, क्लियर। बाकी हेड टू हेड एक मैच खेला है जिसपे 19 रन बनाया है, मतलब कुछ ज्यादा खास रिकॉर्ड है नहीं। वेन्यू पे भी एक ही मैच खेला है जिसपे 19 नॉट आउट इनका रिकॉर्ड है। बाकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में 10 मैच खेल चुके हैं जिसमें 19 का इनका एवरेज है, बेस्ट स्कोर 57 का है। और बाकी मेरे हिसाब से ये दोनों बैट्समैन कंफर्टेबल रहते हैं अगेंस्ट पेस। वेन्यू पे आप लोगों ने देखा ना, पेसर को एडवांटेज है, ठीक है ना, ग्रीन टॉप पिच है तो पेसर को एडवांटेज है, तो दोनों कंफर्टेबली खेल रहे हैं पेसर को। स्पेशली ऋतुराज गायकवाड़ को अच्छा लगता है अगर बॉल बैट पे आती है तो। बाकी बात करूं दोस्तों तिलक वर्मा की, तिलक वर्मा का फॉर्म बहुत जबरदस्त था, कल के मैच में दो डकी आउट हुए थे, बट ध्यान रखिए दोस्तों वेस्ट इंडीज सीरीज पे बहुत अच्छा परफॉर्म कर कर आ रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। छह मैच खेल चुके हैं अपने इंटरनेशनल जिसमें 43 के एवरेज से खेले हैं, बेस्ट स्कोर 51 का है और 50 एक बार बना चुके हैं। मतलब तिलक वर्मा अच्छे टच पर है। कल के मैच में आउट हुए थे, इस डकी आउट हुए थे, इस वजह से हो सकता है कि सिलेक्शन परसेंटेज आप लोगों को नीचे जाता हुआ दिखे, बट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, उस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। बाकी बात करूं दोस्तों रिंकू सिंह, रिंकू सिंह प्लेयर शानदार है, बट खेलने नीचे आएगा, थर्ड डाउन पोजीशन तक उतनी अपॉर्चुनिटी मिलेगी नहीं। आईपीएल में आप सभी लोगों ने रिंकू सिंह को देखा ही होगा, जबरदस्त टच पर है दोस्तों, बट डाउन द लाइन काफी नीचे खेलने आ रहे हैं, इसीलिए मौका उतना नहीं मिलेगा। वहीं बात करूं दोस्तों शिवम दुबे, शिवम दुबे के साथ भी सेम प्रॉब्लम है, क्योंकि इंडिया का टॉप ऑर्डर अच्छे फॉर्म पर है और यहां पर टॉप ऑर्डर ही मेजोरिटी ऑफ रन करेगा, इसीलिए रिंकू सिंह और शिवम दुबे इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहते। क्लियर। इंपॉर्टेंट कौन रहता है दोस्तों? यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, तिलक वर्मा और हैरी टेक्टर। और यहां से आप लोग पॉल स्टर्लिंग, एंडी बालबर्नी, रिंकू सिंह और शिवम दुबे, इन्हें आप लोग हटा के चल सकते हो, इनके चलने के कम चांसेस लगते हैं मुझे। अब आ जाओ दोस्तों अपने ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे। ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे दोस्तों आप लोगों को दिखेंगे क्यूटिस कैंपर और जॉर्ज डॉकरेल। क्यूटिस कैंपर की अगर मैं बात करूं तो बॉलिंग तो इन्होंने कराया नहीं, बट बैटिंग पे अच्छा परफॉर्म किया, 39 रन बनाए इन्होंने, वरना अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों। 40 इंटरनेशनल मैच खेल चुके हैं जिसपे 24 का इनका एवरेज है और 25 विकेट है, जो कि काफी अच्छा है। 50 तीन बार बना चुके हैं, तो बैटिंग से भी अच्छा कर लेते हैं और बॉलिंग से भी अच्छा कर लेते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। मीडियम पेस बॉलिंग करते हैं, इस वजह से क्यूटिस कैंपर इंपॉर्टेंट रहते हैं, क्योंकि बॉलिंग बैटिंग कहीं ना कहीं से तो पॉइंट देने के चांसेस रहते हैं ना, <coughs> इसीलिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, क्यूटिस कैंपर इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। जॉर्ज डॉकरेल की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों स्पिन को उतना एडवांटेज है नहीं, आप सभी को मैंने बता दिया है, क्लियर। और बैटिंग पे कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं है रिसेंट के टाइम पे। बाकी अगर आप लोग देखोगे हेड टू हेड पांच मैच में सत्रह के एवरेज से खेले हैं और विकेट लेस ही गए हैं। वेन्यू पे दस मैच में दस के एवरेज से खेले हैं और छह विकेट है, बट टीम इंडिया के अगेंस्ट विकेट लेस ही गए हैं अभी के टाइम पे। जॉर्ज डॉकरेल इसीलिए मैं यहां से एलिमिनेट करके चलूंगा, क्यूटिस कैंपर एक इंपॉर्टेंट पिक लग रहा है मुझे। बाकी टीम इंडिया से दोस्तों आप लोगों को वॉशिंगटन सुंदर दिखेंगे, और रवि बिश्नोई दिखते हैं वॉशिंगटन सुंदर के साथ, ठीक है ना, रवि बिश्नोई दिखते हैं। अब वॉशिंगटन सुंदर और रवि बिश्नोई में से रवि बिश्नोई ज्यादा अच्छे स्पिन स्पिनर है, मतलब रवि बिश्नोई बॉल को स्पिन कर लेते हैं। वॉशिंगटन सुंदर क्या करते हैं, बॉल को स्पिन नहीं करते हैं ज्यादा, विकेट टू विकेट बॉलिंग करते हैं। क्लियर। तो कल के मैच में इन्होंने तीन ओवर डाले थे, विकेटलेस गए थे। क्लियर। बाकी वॉशिंगटन सुंदर का जो ओवर होगा ना वो शिवम दुबे के साथ शेयर किया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। हो सकता है यहां पर शिवम दुबे आप लोगों को दो ओवर करते हुए दिखे और वॉशिंगटन सुंदर भी दो ओवर करते हुए दिखे, मतलब वॉशिंगटन सुंदर के जो ओवर्स है ना वो शिवम दुबे के साथ यहां पर शेयर होंगे। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन से जो स्पिनर है वो अपने पूरे ओवर कंटिन्यू करेंगे। इसीलिए दोस्तों वॉशिंगटन सुंदर को भी होपफुली मैं टीम पे ड्रॉप करके चलूंगा, इसीलिए ऑलराउंडर वाले सेक्शन से मैं क्यूटेस्ट कैंपर को ही लेकर चलूंगा। क्लियर है डाउट? अब आ जाओ दोस्तों अपने बॉलिंग वाले सेक्शन के एनालिसिस में। बॉलिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां देखो टीम इंडिया के बॉलिंग को डिस्कस कर लेते हैं। प्रसिद्ध कृष्णा ने यहां पर चार ओवर कराया, दो विकेट निकाले। पेसर को यहां पर एडवांटेज है तो ऑब्वियस सी बात है अच्छी बॉलिंग करता है वो, ठीक है, अच्छी मतलब क्या करता है, हाइट ऊंचा प्लेयर है ना, अच्छी हाइट से बॉलिंग निकालता है तो परेशान करता है बैट्समैन को, विकेट निकाल लेगा। जसप्रीत बुमराह ओपन और डेथ पे बॉलिंग करेगा, लास्ट मैच में भी अच्छा बॉलिंग करा, दो विकेट्स निकाले, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा तो जसप्रीत बुमराह को भी पिक करके चलना है। अर्शदीप सिंह लास्ट मैच में एक ही विकेट निकाला है, बट हो सकता है इस मैच में आप लोगों को दो तीन विकेट निकालता हुआ दिख जाए, ओपन और डेथ पे बॉलिंग करेगा, <coughs> इंपॉर्टेंट पिक है, अर्शदीप सिंह को भी पिक करके ही चलना है। बाकी रवि बिश्नोई की अगर मैं बात करूं तो रवि बिश्नोई ने भी दो विकेट्स निकाले। रवि बिश्नोई भी दोस्तों बहुत ही स्मार्ट बॉलर है, विकेट निकाल लेता है, करियर ही आपका बताता है। देखो बारह मैच पे अठारह विकेट है उसके पास, क्लियर, मतलब 1.5 के एवरेज से विकेट निकाल ही लेता है, क्लियर, इस बात को ध्यान रखिएगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो इंडियन बॉलर्स की अगर मैं बात करूं तो प्रसिद्ध कृष्णा, जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई चारों इंपॉर्टेंट होने वाले। वहीं आयरलैंड के बॉलिंग अटैक को अगर समझोगे ना तो उसे ध्यान से देखो। यहां पर दोस्तों आप लोगों को देखो मार्क आडिर दिखेंगे। मार्क आडिर ने 70 मैच में 97 विकेट निकाले, वेन्यू पे 7 मैच में 9 विकेट निकाले, टीम इंडिया के अगेंस्ट 3 मैच में 3 विकेट निकाले। बैरी मैकार्थी को देखोगे तो 43 मैच पे 42 विकेट है और टीम इंडिया और वेन्यू पे कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। कल के मैच में अच्छा कर गए, क्यों? बैटिंग पे इन्होंने रन बनाया जबरदस्त, बट बॉलिंग से उतना कुछ इंप्रेस नहीं किया है। क्रैग यंग की अगर मैं बात करूं ना तो टीम इंडिया के अगेंस्ट इन्होंने परफॉर्म किया है। हेड टू हेड देखो तीन मैच पे छह विकेट है, मतलब इंडिया के अगेंस्ट इन्होंने तीन मैच खेला है और हर मैच में दो विकेट, दो विकेट और दो विकेट निकाले। एक खास बात है, देख रहे हो, तीन मैच में छह विकेट है। वेन्यू पे सात मैच में नौ विकेट है।
क्लियर? वेन्यू पे उतना खास परफॉर्मेंस नहीं है जितना टीम इंडिया के अगेंस्ट है, ठीक है ना। क्रेग यंग को इसलिए एक इंपॉर्टेंट पिक रखिएगा डिफरेंशियल्स के लिए। टीम इंडिया के अगेंस्ट अभी तक तीन मैच खेले और हर मैच में दो दो विकेट्स निकाले। बाकी जोशुआ लिटिल की अगर मैं बात करूं तो 59 मैच पे 68 विकेट है। अगर आयरलैंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो जोशुआ लिटिल इंपॉर्टेंट रहेगा, सेकंड इनिंग्स में उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी बेन व्हाइट की अगर मैं बात करूं तो बेन व्हाइट को आप लोग एलिमिनेट करके चल सकते हो। क्यों? क्योंकि यहां पे स्पिन को कुछ खास एडवांटेज नहीं है। तो यहां पर आप लोगों के पास बेन व्हाइट एलिमिनेट हो गया, बैरी मैकार्थी भी लास्ट मैच में बैटिंग से की है, बॉलिंग से कुछ खास नहीं है। बाकी यहां पर आप लोगों के लिए क्रेग यंग का परफॉर्मेंस इंडिया के अगेंस्ट अच्छा है। बाकी मार्क आडिर भी एक बहुत ही शानदार प्लेयर लगता है मुझे। मार्क आडिर, जोशुआ लिटिल और क्रेग यंग ये इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। क्लियर? इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी अभी के टाइम पे दोस्तों जो मेरी टीम है उस टीम को देख लीजिए कैसा है टीम। यहां देखोगे तो दोस्तों मैंने संजू सैमसन को लिया है, बाकी यहां पर मैंने ऋतुराज गायकवाड़, यशस्वी जायसवाल और तिलक वर्मा को लिया है और यहां पर मैंने हैरी टेक्टर को दिया है जगह। ऑलराउंडर वाले सेक्शन से दोस्तों मेरे पास क्यूटेस कैंपर है, बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन से चारों इंडियन बॉलर्स है मेरे पास, और यहां पर मैंने मार्क आडेर को लिया है। ठीक है, आप लोगों के पास अब यहां पर मार्क आडेर के बदले ऑप्शन है कौन, आप लोगों के पास आप लोग जोशुआ लिटिल को ट्राई कर सकते हो। अगर आयरलैंड की टीम फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करने आती है तो आप लोग यहां पर जोशुआ लिटिल को ट्राई कर सकते हो, आप लोग यहां पर क्रेग यंग को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मोस्टली लोग यंग को ही लेकर आएंगे। क्यों? क्योंकि यंग ने तीन मैच में छह विकेट निकाले हैं। बट मार्क आडेर भी एक पंट प्लेयर है, इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। या तो आप लोग यहां से हैरी टेक्टर को भी हटा दो और यहां पर आप लोग बॉलिंग वाले सेक्शन पे मार्क आडेर और साथ में आप लोग क्रेग यंग या जोशुआ लिटिल को ट्राई कर सकते हो। टीम इंडिया अगर फर्स्ट इनिंग्स में बैटिंग करने आती है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, तो ऋतुराज गायकवाड़ और यशस्वी जायसवाल में से एक कैप्टन का कंटेंडर आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि एक ना एक प्लेयर यहां पर बड़ा इनिंग खेल कर जाएगा। बाकी बॉलिंग वाले सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर इंडिया का जो पेस अटैक है जिसपे कि प्रसिद्ध कृष्णा, अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह आते हैं, इनमें से आप लोगों को वाइस कैप्टन मिल जाएगा। अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करते हैं तो जो ये पेस अटैक है इसमें से आपने कैप्टन बनाना है और बैटिंग वाले सेक्शन से आप लोगों ने वाइस कैप्टन बनाना है, क्योंकि एक ना एक बॉलर यहां पर तीन विकेट इजीली निकाल लेगा और उसके पास आप मान के चलो हंड्रेड प्लस पॉइंट रहेंगे। ठीक है ना। अगर रन छोटा रहा, आयरलैंड की टीम ने बड़ा स्कोर नहीं किया, तो फिर बैट्समैन के पास हंड्रेड पॉइंट तक जाने की अपॉर्चुनिटी कम रह जाती है। क्लियर है कैसे रखना है कैप्टन वाइस कैप्टन। बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात, वीडियो के स्टार्टिंग पे मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर अभी तक आप लोगों ने My11Circle app को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे ही लिंक है दोस्तों, लिंक के थ्रू पक्का से ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। एक भी बंदा ऐसा ना हो जिसके पास My11Circle app mobile पे इंस्टॉल ना हो, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी एक और इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, इस खेल में आदत लगना और आर्थिक जोखिम संभव है, तो सभी लोग जिम्मेदारी से खेलें। धन्यवाद दोस्तों।